दोस्तों, स्क्रीन में दिख रहे इस neon lamp को आप सबने अवश्य देखा होगा। ये अक्सर आपके स्विच बोर्डों में या इलेक्ट्रिक पैनलों में देखने मिल जाते हैं। पर क्या आपने कभी सोचा है ये कितनी बिजली खाते हैं या ये लगातार जलते रहने के बाद भी खराब क्यों नहीं होते? दोस्तों, इस वीडियो में मैं आज आपके इन्हीं सवालों का जवाब दूंगा। चलिए वीडियो को शुरुआत कर लेते हैं और एक बार neon lamp का बेसिक कंस्ट्रक्शन जान लेते हैं। इन लैंपों को हम neon lamp या डिस्चार्ज लैंप कहते हैं। दोस्तों, ये एक खोखले कांच की ट्यूब के बने होते हैं जिनके अंदर दो इलेक्ट्रोड होते हैं, एक होता है कैथोड और एक होता है ऐनोड। और कैथोड के सीरीज में तकरीबन 2000 से लेके 2200 ओम के आसपास तक के रेजिस्टेंस सीरीज में जुड़े होते हैं। और इनके अंदर यानी इस ग्लास ट्यूब के अंदर neon नामक गैस भरी होती है, जिस कारण इस लैंप को neon lamp कहा जाता है। चलिए अब ये जान लेते हैं कि ये neon lamp एक महीने में हमारे घर की कितनी बिजली खपत करता है। साधारणतः 240 वोल्ट सर्किट में जो neon lamp होते हैं वो 0.25 वाट के आते हैं, ठीक है। अब अगर हम ऐसा मान लें कि हमारे घर में 5 बोर्ड लगे हैं, तो 5 बोर्ड लगे हैं तो 5 इंडिकेटर हो गए, तो 0.25 वाट इंटू 5 कितना हो जाएगा, 1.25। यानी अगर हम 5 इंडिकेटर लें तो उन पांचों इंडिकेटर की जो कुल पावर होगी कितनी होगी, 1.25 वाट। अब हम इस वाट रेटिंग को लेके हम ये गणना कर लेते हैं कि एक महीने में हमारे घर की कुल जो इन इंडिकेटर के द्वारा खपत की गई ऊर्जा होगी वो कितनी होगी। इसके लिए हमें किलोवाट आवर यानी एनर्जी जो मीटर होता है उसकी रीडिंग निकालने का फॉर्मूला जानना पड़ेगा। तो किलोवाट आवर बराबर क्या होता है, वाट रेटिंग में गुणा करेंगे किसका, समय, समय गुणा करेंगे। तो समय किसमें, घंटों में। तो एक दिन में कितने घंटे हो गए, 24, और एक महीने में कितने घंटे हो गए, 720। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, टाइम, और भाग देते हैं किसका, 1000 का। तो हमारे पास कितनी वाट रेटिंग हो गई है, 1.25। अभी हमने निकाला टाइम कितना हो गया, 720 घंटा। अब भाग दे देंगे हम 1000 का, तो हमारी जो एनर्जी रीडिंग आएगी यानी किलोवाट रीडिंग आएगी वो कितनी आएगी, 0.9 यूनिट। ठीक है दोस्तों, अब हमारे घर में साधारणतः बिल कितने का आता है, बिल हमारा आता है 6 रुपये यूनिट के आसपास। तो अगर हम 0.9 का गुणा 6 से कर दें तो ये कितना हो जाएगा, 5.40 रुपीज़। यानी एक महीने में ये neon lamp हमारा करीब 5.5 रुपये का खर्चा करते हैं। जो नॉर्मली 240 वोल्ट सर्किट जो होता है उसमें जो अपने neon lamp इंडिकेटर आते हैं वो 0.25 वाट के आते हैं। ठीक है, अब हम मान लें कि हमारे घर में 5 बोर्ड लगे हैं, तो 5 बोर्ड हैं तो 5 इंडिकेटर हो गए, तो 5 इंडिकेटर हो गए तो एक इंडिकेटर के कितने वाट होते हैं, 0.25 वाट। तो हम इसमें 5 गुणा कर देंगे तो कितना आ गया हमारा, 1.25 वाट। यानी पांच इंडिकेटर की जो टोटल जो पावर रेटिंग हो गई कितनी हो गई, 1.25 वाट। अब हमने क्या निकाल लिया है, तो हमने जो पांच neon इंडिकेटर हैं उनकी कुल वाट निकाल ली, यानी उन पांचों बल्ब की कुल पावर रेटिंग निकाल ली है कि ये बल्ब सब मिला के 1.25 वाट खर्च करेंगे। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इसके माध्यम से हम ये निकाल लेते हैं कि हमारे घर का एक महीने का कितना बिजली खर्च आएगा, यानी हमारे घर की जो बिजली की यूनिट है वो कितनी आएगी। तो इसके लिए फार्मूला क्या होता है, किलो वाट आवर का। ठीक है, तो किलो वाट आवर कैसे निकालते हैं, किलो वाट आवर निकालने के लिए हमें जो पावर रेटिंग है यानी वाट का गुणा करना पड़ता है समय से और भाग देना पड़ता है 1000 से। तो यहाँ वाट क्या हो गया, तो 1.25 वाट। अब यहाँ टाइम कौन सा होगा, तो हम कौन टाइम लिखेंगे, यहाँ घंटे में लिखेंगे, और घंटे में किसका, एक महीने घंटे का। ठीक है, तो 1.25 वाट आ गया, में गुणा करेंगे किसका, एक महीने में कितने घंटे होते हैं, 720 घंटे होते हैं, और भाग देंगे किसका, 1000 का। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 0.9 यूनिट, यानी हमारा एक महीने में ये पांचों जो neon लैंप इंडिकेटर है मिलके 0.9 यूनिट खर्च करेंगे। अब साधारणतः हमारे घर की यूनिट कितने रुपए होती है, छः छः रुपये यूनिट बिजली बिल आता है हमारा। तो छः रुपये के हिसाब से जो हम 0.9 का अच्छे से गुणा करेंगे तो यह आ जाएगा 5.40 रुपीज़, यानी हमारे घर में एक महीने में ये पांच neon लैंप इंडिकेटर मिलके सिर्फ साढ़े पाँच रुपये खर्चा करते हैं। अब हम जान चुके हैं कि हमारे घर के बोर्डों पे लगे इंडिकेटरों का खर्चा मात्र साढ़े पाँच रुपये है। दोस्तों, आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी? अगर पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों, फिर से मिलते हैं किसी अगले दिन किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।